अरे यार कितनी बार बोला है आपको यहां पर पहर रखके मत चड़ा करो गाड़ी के अंदर स्क्रेचिस पढ़ जाते हैं यहां पे हाई गाईज वेलकम बेक टो आचनल कार डिया वाई गाईज आवाज सोड़ी खराब है पर फिर भी आपके लिए वीडियो बना रहे है तो अभी आपने देखा कि गाड़ी में बैचते और उतरते वक्त साइड सील पे कुछ स्क्रेचिस पढ़ जाते हैं और अगर आप भी अ स्क्रेचिस पढ़ जाते हैं तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए हम क्या कर सकते हैं अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको यह बता देते हैं कि साइड सील होता क्या है तो यह वाला जो पार्ट होता है गाड़ी का इसको बोलते हैं साइड सील और यहां पे आप देख और फिर चड़ते हैं सेकंड स्टैप आगे रखते हैं तो यहां पे स्क्रेचिस पढ़ जाते हैं तो गाइज अब इस पार्ट को हमें स्क्रेचिस से बचाना है तो हमारे पास क्या ऑप्शन है तो दो ऑप्शन हैं जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ पहला है सकफ प्ल जिसके अंदर light जलती है और एक होती है non illuminated जिसके अंदर कोई light नी जलती बस नाम लिखा होता है गाड़ी का दूसरा option होता है anti scratch vinyl stickers जो आज हम इस वीडियो में install करने वाले हैं यह एक cheaper option है तो guys यह है anti scratch stickers जो मैंने order करके मंगाए है आपको description में कुछ links मिल जाएंगे आप चेक क अपने according order कर सकते हो अगर आपको भी चाहिए अब आपको एक set के अंदर चार पीस मिलते हैं इस तरीके से front और rear के लिए और आपको यह इस तरीके से ऐसी packaging में मिलते हैं रोल होके आते हैं आप अपनी screen पे देख सकते हो कि कैसे रोल होके आये थे और मैंने अपनी mattress के नीचे रखके इनको straight कर लिया तो गाइस यह जो stickers है यह carbon fiber finish में आपको मिल जाएंगे साथ ही customized है जैसे मेरी nexon गाड़ी है तो इस पे nexon लिखा हुआ है अब इसकी durability कैसी है quality कैसी है I'm not sure बट इसकी जो cost है वो आपको ज़्यादा bother करने नहीं देगी इस बारे में क्योंकि यह आपको 200-500 रुपे के बीच मिल जाएंगे तो मैंने सोचा कि क्यों ना यह product मंगाए जाए और test करके देखा जाए कि कैसा product है तो इसको थोड़े time use करने के बाद मैं आपको बता दूँगा कि क्या है यह product अच्छा है या बेकार है या कैसा है तो चलिए अब installation part शिरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे install करना इसे अपन बना रहे हैं तो मैं दो बोटल में लिक्या हूँ पानी एक में swappy water है और एक में normal water है बस हमें कुछ नहीं करना उसके बाद sticker को पील आफ करके बस लगाना है और आपको एक card चीएगा card के हल से हम squeeze कर देंगी जितनी भी उसके अंदर air है बस इतना ही है एक आगे का लगा के दिखाऊँगा और एक rear का उस side का similar लिए आप लगाई लोगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको एक microfiber cloth लेके surface को clean करना है जितनी भी dust है loose dirt है वो हट जाएगी उसके बाद हम soapy water डालेंगे और microfiber cloth लेके अब अच्छे से मैं इसको साफ कर दूँगा अब मैं normal water डालूँगा और microfiber को use करके अच्छे से इसको मैं साफ कर दूँगा इसी तरीके से पीछे का साफ कर लेते हैं तब तक यहां का ये area सूख भी जाएगा तो जैसे मैंने आपको आगे के लिए बताया है वैसी ही मैं पीछे के लिए कर रहा हूँ loose dirt हटा रहा हूँ now soapy water अब normal पानी soapy water मैं इसलिए use कर रहा हूँ कि अगर कोई grease या oily substance होगा तो वो भी हट जाएगा और जो sticker हम लगा रहे है वो अच्छे से stick हो पाएगा surface clean हो चुका है अब आपको बताता हूँ कि कैसे लगाना है sticker तो आपको अपने according इसको set करना है कि आपको कहां से शुरू करना है like मैं यहां से शुरू कर रहा हूँ इसको और मेरे पास यहां पे एक कोई पुराना card पड़ा हुआ है इसकी help से मैं जितनी भी air है उसे squeeze करके बहार निकाल दूँगा अब इसको शुरू करते हैं लगाना जितनी अराम से और जितने patience से आप इसको लगाएंगे उतना ही अच्छा लगेगा यह इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि hard and fast रूल है आप अराम-अराम से इसको लगाओ सबसे पहले हम इधर से इसको हटाएंगे इस तरीके से अब मेरी कोशिश है कि मैं यहां से इसको शुरू करूँ मैंने इसकी position set करने में थोड़ा time लगाया बट मैंने इसको properly लगा लिया जब मैं satisfy हो गया तो मैंने इसको छोड़ दिया और card को use करके मैं इसकी जितनी भी air है वो squeeze out करूँगा जैसे यह bubbles है यहां पर यह bubbles है इसको हम squeeze out करेंगे तो कुछ इस तरीके का लग गया है यह आप देख सकते हो ऐसी फिनिश है अभी जो नेक्सोन है मुझे लग रहा है सबसे पहले यही हटेगा ऐसी intuition आ रही है क्योंकि यहां पर इसमें bubbles है जो कि जानी रहे है और यह क्या करते है न यह लोग कि यह जो नेक्सोन है यह जस्ट जो नीचे वाला carbon fiber था उस पे यह अलग से sticker चिपका देते हैं अगर आपने venue का मांगा तो venue का sticker लगा देंगे अगर आपने नेक्सोन मांगी तो नेक्सोन का sticker लगा देंगे और यह नीचे वाला carbon fiber यह common रहता है तो यह चीज है तो देखते हैं कितने दिन चलता है बट ठीक लग रहा है स्क्रैचिस से तो बचाई लेगा अब पीछे का लगा देते हैं हम यहां पे भी थोड़ा सा आप आएं तो बात वही है कि आप कितने अच्छे तरीके से और अराम से लगाते हों बिल्कुल अराम से अब यहां पर छोटा सा एक bubble है उसको हम squeeze out करेंगे तो guys आपने देखा कैसे हमने यह vinyl sticker लगा के अपनी side seal को protect किया और अब यह स्क्रैचिस से हमें बचाएगा अब इसकी durability का तो मैंने बताया कि कोई भरोसा नहीं है टेस्ट करेंगे बट एक चीज़ तो clear दिख गई जो मैंने आपको बता दी कि जो इन एक नेक्सोन लिखा है यह जाने वाला है अब यह एक generic वीडियो है अगर आपके पास कोई और गाड़ी है वेन्यू है सौनेट है ब्रेजा है एनी कार आप उसमें यह कर सकते हो तो कोई यह ऐसा नहीं है कि नेक्सोन के लिए आप किसी भी गाड़ी में यह लगा सकते हो और project की cost भी बहुत कम है 200-500 रुपे में आप पूरा काम कर लोगे घर पे ही तो मैं तो आपको suggest करूँगा कि भाई अगर आपको भी मेरी तरह अपनी गाड़ी से प्यार है तो आप भी यह कर सकते हो आपको यह scratches से definitely बचाएगा तो guys यह थी एक छोटी सी और useful DIY आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे हमारे चैनल काड DIY को सब्सक्राइब कर ले थैंक यू